नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan Ganga में। आज मैं आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ के वंश से रिलेटेड वीडियो लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम ग्रुप में दे दी है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं छत्तीसगढ़ के वंश के बारे में। छत्तीसगढ़ के राजवंश को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका राष्ट्रीय राजवंश और दूसरा है क्षेत्रीय राजवंश। आज मैं आप लोगों को राष्ट्रीय राजवंश पढ़ाऊंगी, इसके आगे आने वाले वीडियो में मैं आप लोगों को क्षेत्रीय राजवंश पढ़ाऊंगी। तो आइए देखते हैं पहला राष्ट्रीय राजवंश। राष्ट्रीय राजवंश जो है इसके चार पार्ट हैं। इसमें कौन-कौन से वंश शामिल थे? मौर्य वंश शामिल था, सातवाहन वंश शामिल था, गुप्त वंश शामिल था और आपका वाकाटक वंश शामिल था। इन चारों वंशों में से गुप्त वंश आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इससे कंटिन्यूअसली cgpsc में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप बोल सकते हैं कि हर ईयर ही पूछे जाते हैं। तो गुप्त वंश आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं आगे। भारत में साम्राज्यों का जो स्टार्टअप था, जैसे हम किसी कंपनी का स्टार्टअप करते हैं लाइक वैसे ही भारत में साम्राज्य का जो स्टार्ट हुआ था वो सबसे पहले मौर्य साम्राज्य को माना जाता है। ये माना जाता है कि मौर्य शासक ही थे जो सबसे पहले भारत में अपना साम्राज्य स्थापित किए थे। इन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर राज्यों का काफ़ी वर्चस्व रहा है, जिसका जो आपका बोल सकते हैं इफेक्ट जो है वो आपको पूरे भारत में देखने के लिए मिलेगा और इवन छत्तीसगढ़ में भी आपको ये चीज़ देखने के लिए मिलेगी। इन राजवंशों में आपको सबसे ज़्यादा मेनली इफेक्ट किन चीज़ों से देखने के लिए मिलेगा? पुरातात्विक चीज़ों से। पुरातात्विक चीज़ों में जैसे सिक्के आ जाएंगे, अभिलेख, कष्ट स्तंभ, प्रतिमाएं प्रमाण के रूप में आपको मिलेंगी, जिससे आपको ये पता चलेगा कि मौर्य साम्राज्य था वो सबसे पहले आया हुआ था और इनके सबसे ज़्यादा इनके सिक्के जो हैं वो फेमस हैं। तो आइए आगे देखते हैं। तो हम बारी-बारी से अब वंशों को पढ़ेंगे कि कौन से वंश में किस प्रकार का प्रभाव था, छत्तीसगढ़ में वो कहाँ पे था, छत्तीसगढ़ में इन इन वंशों से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें कहाँ-कहाँ हमको मिलती हैं। तो सबसे पहला है हमारा मौर्य वंश, या फिर आप इसको मौर्य काल भी कह सकते हैं। तो मौर्य काल के जो सिक्के हैं वो आपको अकलतरा, और ठठारी जांजगीर में मिलेंगी। इसके अलावा इनके सिक्के जो हैं वो आपको तारापुर और आरंग, आरंग जो कि रायपुर में के पास ही आपका स्थित है, वहाँ पर भी आपको इसके सिक्के जो हैं वो मिलेंगे। इसके अलावा मौर्य काल की कुछ गुफाएं भी थीं जो कि आपको देखने को मिलेगी। ये आपको सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में मिलेगी। सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में और गुफा का नाम क्या है, एक है आपका जोगीमारा गुफा, दूसरा है आपका सीता बेंगरा गुफा। जोगीमारा गुफा जो है आप राइट साइड में वीडियो के देख सकते हैं, एक पिक्चर दिया है, ये जोगीमारा गुफा है जो कि आपका सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आइए अब आगे देखते हैं। इस काल के सिक्के जो थे वो भी काफ़ी प्रचलित थे, ठीक है। ये सिक्के आप वीडियो के लेफ्ट साइड में सिक्कों की पिक्चर भी देख सकते हैं। ये मौर्य काल का आपका सिक्का है। इस समय पे चीनी यात्री वेंग सांग जो थे उनके अकॉर्डिंग क्या था, सम्राट अशोक जो थे वो सिरपुर में बौद्ध स्तूपों का निर्माण किए थे, चीनी यात्री वेन सांग के अनुसार। इसके अलावा अकलतरा, ठठरी, तारापुर, रायगढ़, आरंग, इन सारी जगहों में आपको मौर्य काल के चांदियों के सिक्के जो हैं उनके साक्ष्य आपको प्राप्त होंगे। तो आइए अब आगे देखते हैं। अगला है हमारा सातवाहन वंश, या इसी को हम कह सकते हैं सातवाहन काल। सातवाहन काल की भी मुद्राएं थी जो काफ़ी जगहों में मिली थी। छत्तीसगढ़ में ये कहाँ कहाँ मिली थी, आइए ये देखते हैं। ये आपको पहले मिलेगी बालपुर। बालपुर कहाँ पे स्थित है? रायगढ़ में स्थित है। दूसरा आपको कहाँ मिलेगी इसकी मुद्राएं? मल्हार में। मल्हार जो है वो आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के पास स्थित है। इस समय के ही कुमार वदत्र श्री की जानकारी भी मिलेगी। ये आपको कहाँ से मिलेगी? कुछ शिलालेखों से मिलेगी। अब इसमें शिलालेख कौन कौन से हैं? गुंजी शिलालेख, ये कहाँ पे है? दम उद हरा में स्थित है, जो कि जांजगीर चांपा में है। इसके बाद सातवाहन कालीन का आपको काष्ठ स्तंभ भी मिलेगा। ये कहाँ पर है? आपका किरारी जांजगीर चांपा में है। मिट्टी के मुहर और प्रतिमाएं, मिट्टी की जो मुहर और प्रतिमाएं हैं वो भी आपको मिलेंगी। ये आपको मिलेंगी बूढ़ी खार, जो कि मल्हार के पास स्थित है। सातवाहन काल में रोम की मुद्राएं भी आपको काफी जगह मिलेंगी। ये जो है चक्रबेधा में स्थित है, जो कि बिलासपुर के पास में ही है। अच्छा, सातवाहन काल में क्या आप कह सकते हैं सातवाहन शासक को के काल के टाइम ये माना जाता है कि सातवाहन एक शासक थे गौतमीपुत्र सतकर्णी। इन्होंने कलिंग कौशल क्षेत्र में अपना अधिकार जो है वो स्थापित किया था, अपना जो शासन है उन्होंने वहाँ पर स्थापित किया था। कहाँ पर? कौशल क्षेत्र में, ठीक है। इसके अलावा क्या है, इसी समय पे एक मिस्र यात्री थे टालमी, इन्होंने कौशल क्षेत्र की यात्रा की थी और उन्होंने छत्तीसगढ़ को विशुद्ध हीरो का क्षेत्र भी कहा था। तो ये आपके लिए यहाँ पर से इम्पोर्टेंट हो जाएगा कि कौन से मित्र मिस्र यात्री जो हैं वो छत्तीसगढ़ में आए थे, कौन से कौशल मतलब कौन से मिस्र यात्री थे जो कौशल क्षेत्र की यात्रा पे आए थे। तो यहाँ से आपका ये टालमी हो जाएगा। तो आइए आगे देखते हैं।
अगला है आपका कुषाण काल, या इसी को आप बोल सकते हैं कुषाण वंश। इसमें क्या था आपका, भारत में मौर्य जो थे, मौर्य मैंने आपको जैसा कि बताया मौर्य साम्राज्य जो था वो भारत में सबसे पहला साम्राज्य था। तो मौर्य साम्राज्य के बाद राजनैतिक सत्ता में जो भी आया था, ठीक है, या फिर आप ये कह सकते हैं राजनीतिक सत्ता के वो वो केंद्रित होने में बहुत सारे विदेशी शासक जो है या बहुत सारे वंश जो है वो यहाँ पे आए थे, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में इस वंश के, मतलब कुषाण वंश के जो प्रतापी शासक कनिष्क की मुद्राएं जो है वो भी यहाँ पे प्राप्त हुई हैं। कनिष्क जो थे वो कुषाण वंश से ही रिलेटेड थे। इसके अलावा अब कुषाण वंश की क्या-क्या चीज़ें जो हैं छत्तीसगढ़ में मिली है, जैसे कुषाण वंश का आपकी स्वर्ण मुद्रा जो है वो मिली है। ये कहाँ पे मिली है छत्तीसगढ़ में? टेलीकोट। टेलीकोट जो है वो रायगढ़ के पास स्थित है। दूसरा आपका कुषाण काल का ही तांबे की मुद्रा जो है वो भी मिली हुई है, ये आपका बिलासपुर जिले से मिला हुआ है। अच्छा, कुषाण काल भी cgpsc में दो तीन बार पूछा गया है, तो आप कुषाण वंश या कुषाण काल को भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये भी कभी-कभी पूछा जाता है। ऐसे में तो काफ़ी सारी वंश ही आपके लिए इम्पोर्टेंट है, लेकिन जो मेन है, जो कंटिन्यू पूछे जाते हैं, उनको हमको अच्छे से पढ़ना है। आइए अब आगे देखते हैं। आगे है हमारा गुप्त वंश। गुप्त वंश जैसा कि मैंने आपको सबसे पहले ही वीडियो के बताया कि गुप्त वंश जो है वो आपका सबसे इम्पोर्टेंट वंश है। ये कंटिन्यूअसली cgpsc में पूछा गया है और cg vyapam में भी इससे क्वेश्चंस बनते हैं। तो आइए देखते हैं कि गुप्त वंश में क्या हुआ था। गुप्त वंश में छत्तीसगढ़ का नाम जो था वो दक्षिणापथ था या फिर कौशल भी आप बोल सकते हैं। दक्षिणापथ या कौशल दोनों नाम से छत्तीसगढ़ को उस समय पुकारा जाता था। उस समय बस्तर का जो नाम था वो महाकांतार था। अच्छा, महाकांतार जो था छत्तीसगढ़ का नाम जो है आपका गुप्त काल में था। इसके अलावा महाभारत काल में भी आपका महाकांतार ही नाम था छत्तीसगढ़ का। तो ये दोनों चीज़ें हैं कि गुप्त काल और महाभारत काल दोनों में आपका ये महाकांतार नाम था, ये आप अच्छे से ध्यान रखें। आइए आगे देखते हैं। इस काल में गुप्त काल के सिक्के भी काफ़ी प्राप्त हुए थे। ऐसे आप देखेंगे तो सारे वंशों में ही सभी के सिक्के आपको मिले थे, सारे आपको याद तो रखने ही हैं, मेन गुप्त काल आपको रखना है। तो गुप्त काल के सिक्के आपको कहाँ कहाँ से मिले थे? बान बरद, ये कहाँ पर स्थित है? दुर्ग के पास स्थित है। इसके अलावा और कहाँ से मिले थे? पिटाई वल्द, ये कहाँ है? रायपुर के पास स्थित है। आइए अब देखते हैं आगे। अच्छा, वीडियो के राइट साइड में आप देखिए यहाँ पे सिक्कों का जो है पिक्चर है, ये आपके गुप्त काल के सिक्के हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। तो इसी काल में एक रचना की गई थी। किसके द्वारा? हरिषेण के द्वारा एक रचना की गई थी, प्रयाग प्रशस्ति। इसके अनुसार ये बोला गया कि समुद्रगुप्त जी जो थे, समुद्रगुप्त जो थे वो गुप्त काल के एक शासक थे। इन्होंने दक्षिण विजय अभियान के समय में, दक्षिण दक्षिण विजय अभियान के समय मतलब आप ये बोल सकते हैं कि दक्षिण जो मतलब दक्षिण विजय युद्ध के टाइम पे, आप ये बोल सकते हैं कि दक्षिण विजय युद्ध के टाइम पे उन्होंने दक्षिण कौशल के शासक महेंद्र और दंडकारण्य, दंडकारण्य मतलब जो बस्तर में स्थित था। अच्छा, दंडकारण्य इससे भी, इससे के पहले भी मैंने आपको बताया रामायण काल में बस्तर का नाम दंडकारण्य था। तो दंडकारण्य के शासक व्याघ्रराज को पराजित किया था, युद्ध में पराजित कर दिया था। और क्या था कि उस टाइम पे ये जो आपके समुद्रगुप्त थे, इनका दक्षिण कौशल के शासक महेंद्र और दंडकारण्य के जो शासक थे व्याघराज, इनके साथ बहुत ही अच्छे, मतलब आप बोल सकते हो बहुत अच्छी फ्रेंडशिप थी इन दोनों, इन सबकी। तो इस कारण से इन्होंने ये राज मतलब ये एरिया तो जीत लिया था, लेकिन फ्रेंडशिप अच्छी होने के कारण इन्होंने यहाँ पर शासन नहीं किया। किसने? समुद्रगुप्त ने वहाँ पर शासन नहीं किया और उन्होंने उस राज्य को छोड़ दिया सिर्फ फ्रेंडशिप के कारण। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। तो इसके बाद फिर छत्तीसगढ़ राज्य में एक हिंदी ग्रंथ अकादमी है पुस्तक की, राजकुमार विहार। उसके अनुसार एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि दक्षिण कौशल के शासक महेंद्र, इनको सरभ सरभवंशीय शासक जो है वो बताया गया है कि वो एक सरभवंशीय शासक थे। अच्छा, ये जो मैंने आपको अभी बताया दंडकारण्य, जिनका रामायण काल पे नाम था, रामायण कालीन पे बस्तर का नाम जो था दंडकारण्य था। रामायण काल, महाभारत काल या फिर आप बोल सकते हैं काल जो भी थे, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इन सब से रिलेटेड छत्तीसगढ़ में क्या क्या हुआ था, छत्तीसगढ़ में कौन से यात्री आए थे, कौन से तीर्थकार आए थे, ये सारी जो है इसकी वीडियो जो है मैंने बनाई हुई है। तो आप जाकर प्लेलिस्ट में वीडियो देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने लिंक दे दी है प्रीवियस वीडियोस की, तो आप वहाँ से भी जाकर सारे वीडियोस को देख सकते हैं। उसमें काफ़ी अच्छे से मैंने डिस्क्राइब किया है कि महाभारत काल बोलिए या फिर आप रामायण काल बोलिए या फिर छत्तीसगढ़ का इतिहास की बात कीजिए आप, तो ये सारी चीज़ें मैंने काफ़ी अच्छे से बताई है। और छत्तीसगढ़ का गठन जो है वो भी मैंने बताया हुआ है, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। सारी लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आइए देखते हैं आगे। तो आगे है आपका अब वाकाटक वंश, या फिर इसी को आप सेन वंश के नाम से भी कह सकते हैं, ये दोनों नाम से बोला जाता था। इस वंश के टाइम पे क्या हुआ था, सातवाहन शासक जो थे उनके बाद दक्षिण कौशल में वाकाटक शासक जो थे उन्होंने ही अपना राजनैतिक नियंत्रण जो है वो बनाया था। उन्होंने ही अपना राजनैतिक जो शासन है वो दक्षिण कौशल में स्थापित किया था। किसके बाद किया था? आपका सातवाहन शासकों के बाद में।
अच्छा, फिर क्या हुआ देखिए, साम्राज्य जो था इन शासकों के, देखिए शासकों जो पहले जो शासक होते थे इनके बीच ये होता था कि हमको अपने साम्राज्य का जितना से जितना हो सके विस्तार करना है, जितना से जितना क्षेत्र हो सके उसको हमको अपने अधीन में लेना है और हमको पूरे जगह पे शासक करना है। अगर आप इंडियन हिस्ट्री की बात करेंगे, ये तो सिर्फ आपका cg history है, अगर इंडियन हिस्ट्री की बात करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि अधिकतर शासक जो थे वो यही चाहते थे कि हमारा पूरा क्षेत्र पर अधिकार हो। काफ़ी सारे युद्ध भी होते थे, जैसे कि प्लासी के युद्ध हुए, बक्सर के युद्ध हुए, काफ़ी सारे युद्ध हैं आपके। तो ये सारी चीज़ें जो है वो अपने क्षेत्रों पे अधिकार जमाने के लिए ही ये शासक लोग, शासक जितने भी होते थे वो करते थे। तो इसमें क्या हुआ था कि अब वाकाटक भी, वाकाटक जो थे वो भी, उनमें भी कोई शासक था तो उन्हों, उनके मन में क्या था कि हमको भी अपने क्षेत्र का जो है विस्तार करना है। अब विस्तार करना है उसके लिए फिर इन्होंने क्या किया कि इन, इनके मन में इच्छा आई तो वाकाटक और दंडकारण्य के जो क्षेत्र थे उसके नलवंशी शासकों के बीच में जो सत्ता थी उसको लेकर जो है एक संघर्ष होने लगा कि हमको चाहिए करके। तो इस वंश में फिर भारत की भारत में इसकी चार शाखाएं थी, जिसमें से आप बोल सकते हैं नंदीवर्धन और वत्स गुलाम खां प्रत्यक्ष का जो संबंध था वो छत्तीसगढ़ से ही था। इनका संबंध जो था किसका किसका, नंदीवर्धन और वत्स गुलाम, इन शाखाओं का संबंध जो था वो छत्तीसगढ़ से था। अच्छा, इसके बाद क्या हुआ था, एक पूना अभिलेख है, अभिलेख है जिसका नाम जो है पूना है, उससे ये पता चलता है कि वाकाटक के जो शासक थे उन्होंने गुप्तों की अधीनता जो थी वो एक्सेप्ट कर ली थी, उसको उन्होंने स्वीकार कर लिया था। इसके अलावा अब मैं आपको ये बताऊंगी इसमें कि वाकाटक वंश जो है उसमें कौन-कौन से मतलब जो शासक थे उनके बारे में मैं आपको कुछ बताऊंगी अब। तो पहले हम देखते हैं प्रवर सेन के बारे में। प्रवर सेन जो थे दक्षिण कौशल में शासन स्थापित करने वाले पहले वाकाटक शासक थे। ऐसा माना जाता है कि महाकवि कालिदास जो थे, जिनकी आपने सुना होगा काफ़ी रचनाएं फेमस है, तो महाकवि कालिदास जो थे वो इनके शासन के टाइम पे जब इन्होंने अपना राज्य स्थापित किया था तो उस टाइम पे वे वहाँ पे आए हुए थे और उन्होंने रामगढ़ की पहाड़ी में बैठकर मेघदूत की रचना की थी। मेघदूत इनकी काफ़ी फेमस रचना है, तो उसकी रचना जो है इन्होंने रामगढ़ की पहाड़ी में की थी और उस समय प्रवर सेन का ही दक्षिण कौशल में शासन था। अच्छा, मेघदूत का छत्तीसगढ़ी में भी अनुवाद किया गया है। छत्तीसगढ़ी में इसका अनुवाद जो है मुकुटधर पांडे जी ने किया हुआ है। आइए अब आगे देखते हैं। आगे आपके हैं रुद्रसेन शासक। इनका जो विवाह है गुप्त वंश के सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय जो थे उनकी पुत्री से हुआ था। उनकी पुत्री का क्या नाम था? प्रभावती, जिनसे रुद्रसेन का विवाह हुआ था। फिर अगले हैं हमारे नरेंद्र सेन, ये भी वहाँ के एक शासक थे, कहाँ के? वाकाटक वंश के। इन्होंने इसमें इनके बारे में आपको जो है एक रिद्धिपुरा अभिलेख है, इसके अनुसार नलवंशी शासक भवदत्त इन्होंने आक्रमण किया था और नरेंद्र सेन जी को जो है वो पराजित कर दिए थे। इसके बाद हम देखते हैं पृथ्वी सेन। पृथ्वी सेन भी एक शासक थे, इनके बारे में हम देखते हैं। केसरी बेरा अभिलेख था जिसके अनुसार नलवंशी शासक अर्थपति भट्टारक को पराजित करके अपने पिता की पराजय का बदला लिया था। इसका मतलब ये है कि एक अर्थपति भट्टारक थे, इन्होंने पृथ्वी सेन के पिताजी से युद्ध किया था और उनको युद्ध में छल किया या पराजित किया था। तो उसके बाद फिर पृथ्वी सेन ने वापस इनसे युद्ध किया और उनको पराजित किया था और अपने पिता के पराजय का जो है उन्होंने बदला लिया था। तो इनको खोए हुए भाग्य को बनाने वाला भी कहा जाता है। किसको? पृथ्वी सेन जी को। ठीक है, फिर आइए आगे देखते हैं। आगे है आपके हरिसेन, ये भी एक शासक थे। इनके काल में प्रदेश में वाकाटकों की वत्सगुल्म शाखा जो है वो बहुत ही अफेक्टेड हुई थी, बहुत ही इनके ऊपर प्रभाव पड़ा था। तो दोस्तों, आज मैंने आपको छत्तीसगढ़ के वंश के बारे में बताया कि छत्तीसगढ़ में कितने वंश हैं और इसमें कौन से इम्पोर्टेंट है। सबसे इम्पोर्टेंट आपका गुप्त वंश है, जो कि cgpsc में कंटिन्यू पूछा जाता है। cg vyapam में भी इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं आपके, तो इसको आप तो अच्छे से पढ़िएगा। इसके अलावा कुषाण वंश जो है उसके बाद वो इम्पोर्टेंट है, तो उसे आप पढ़िए और बाकी वंशों को भी आप अच्छे से देखिएगा, लेकिन गुप्त वंश को तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है, वो आपको देखना ही है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और कोई क्वेरी हो तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा। Thanks for watching.